Hello guys, welcome to RaGya Point channel. जैसा कि आप इस थंबनेल में देखे हैं कि ये एक फ्लो पॉइंट सीरीज़ है। इसमें हम ना इंग्लिश के जो वर्ड्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स, उसको हम जानेंगे, ठीक है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि आज हम क्रेसी और जो आर आर सी ये सब के बारे में जानेंगे, ठीक है। क्रेसी और आरसी के बारे में जानेंगे। तो ये शासन और तंत्र होते हैं, ठीक है। तो देखिए जो मैंने फर्स्ट पेज में है ना, तो मैंने एक बेसिक इन्फॉर्मेशन दे दिया है आपको कि क्या क्या चीज़ होता है, ठीक है। तो देखिए मैंने इसमें जो भी मैं लिखूंगा ना, जैसे नो रूल या बाई करप्ट या मोनार्ची है, तो ये गवर्नमेंट रन बाई होगा या रूल बाई होगा। तो कहने का मतलब है government run by no rule, ठीक है, या rule by by corrupt persons, ऐसा करके, ठीक है। तो ऐसा करके बस मैंने मैं लिख दूंगा करप्ट, लेकिन उसके आगे आपको ये लगाना पड़ेगा, ठीक है, इस वीडियो में। अब यहाँ देख लीजिए कि जैसे जहाँ पे नो रूल होता है या कंप्लीट लॉलेस होता है, मतलब कहाँ वो कोई नियम ही कानून नहीं है, कुछ भी हो रहा है, कुछ भी लोग कहीं भी दंगा हो जा रहा है, कहीं भी फसाद हो जा रहा है, कहीं भी लोग अच्छे से रह रहे हैं, कहीं कुछ भी कोई नियम कानून नहीं है, तो उसको बोलते हैं एनार्ची। और उसके बाद यदि हम देखते हैं कि करप्ट पर्सन के द्वारा होता है तो वो होता है क्लेप्टोक्रेसी, ठीक है, करप्ट पर्सन के द्वारा क्लेप्टोक्रेसी। उसके बाद यदि हम देख लेते हैं थोड़ा सा, यदि हम इसमें आते हैं तो ये देखिए ना, वन पर्सन की बात करते हैं। अब यहाँ तो नो रूल हो गया, बाई करप्ट पर्सन हो गया। वन पर्सन के अंदर आता है ना ऑटोक्रेसी, मतलब यदि एक पर्सन का शासन होगा ना तो ऑटोक्रेसी में होगा, तो उसमें ना डिवाइड हो जाता है मोनार्ची में और डिक्टेटरशिप में। तो मोनार्ची का मतलब ये होता है कि मोनार्ची मतलब एक राजतंत्र होता है। राजतंत्र का मतलब है कि इसमें एक किंग होगा, क्योंकि एक ही पर्सन होगा, या तो किंग होगा या तो क्वीन होगी, ठीक है। तो जो एक पर्सन की बात हो रही है तो ऑटोक्रेसी, जब इसको हम डिवाइड कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि इसमें भी एक एक पर्सन होगा। तो जो मोनार्ची है ना, मोनार्ची में भी या किंग होगा या राजा होगा, किंग होगा या क्वीन होगा, क्वीन होगी। और डिक्टेटरशिप में ना एक पर्सन होगा, कोई भी हो सकता है, लेडीज़ हो सकती है, जेंट्स हो सकता है, कोई भी हो सकता है, मेल फीमेल में कोई भी हो सकता है। लेकिन डिक्टेटरशिप में क्या हो जाता है कि वो बहुत ही हार्श हो जाता है, मतलब वो नेगेटिव वे में ले लिया जाता है चीज़ों को। मोनार्ची में एक राजा है या एक रानी है, वो जो प्रजातंत्र है या जो लोग हैं उनके बारे में सोचते हुए, उनके बेनिफिट के बारे में कुछ डिसीजन लेगी, भले उसका कंट्रोल उनके पास होगा, ठीक है। लेकिन डिक्टेटरशिप में अपना मनमानी ढंग से, मैं जो सोच रहा हूँ जो सही है वो सही है, जैसे नॉर्थ कोरिया में होता है, ठीक है। अभी मोनार्ची की बात कर लेते हैं तो इसमें एक एब्सोल्यूट होता है और एक होता है कॉन्स्टिट्यूशनल। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्ची का मतलब ये होता है, देखिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्ची, इसमें कि जो किंग और क्वीन होते हैं ना वो सिम्बॉलिक होते हैं। सिम्बॉलिक होने का मतलब है नाम के हैं बस, वहाँ पे सिम्बॉलिक मतलब एक ही परिवार के जो लोग हैं उन्हीं के बेटा बनेंगे, फिर उनके बेटा बनेंगे, हेड बनते जाएंगे, ठीक है। सिम्बॉलिक की मतलब तो उसमें क्या होता है कि एक मतलब सिम्बॉलिक हो जाता है, कहने का मतलब ये है कि उनका कोई रोल नहीं रहता है, बस वो ऐसे नाम के रहते हैं कि हाँ भाई आप किंग और क्वीन हो, आपके पास कोई अधिकार नहीं रहेगा, उसको बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्ची। एब्सोल्यूट मोनार्ची ये होता है कि फुली कंट्रोल होता है किंग और क्वीन का, मतलब वो जो डिसीजन ले लिए वो होना ही होना है, लेकिन पॉजिटिव सेंस में होता है। और डिक्टेटरशिप में भी फुल कंट्रोल्ड होता है, बाई वन पर्सन होता है, जो एक नेगेटिव वे में कन्वे करता है। तो ये जो तीनों है ना, ये वन पर्सन के बारे में ही है।
ठीक है। उसके बाद अपन आते हैं देखिए प्लूटोक्रेसी और एरिस्टोक्रेसी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि इसमें रिच और वेल्दी पर्सन है, रिच और वेल्दी पर्सन है, इसमें से अंतर इतना हो जाता है कि जो प्लूटोक्रेसी होता है ना उसमें नो हेरिडिटी रहता है, मतलब जो मतलब हमको वंशज से जो हमको जो चीज़ें मिलती हैं ना उसमें कोई रिलेशन नहीं होता है। कहने का मतलब है कि रिच और वेल्दी पर्सन है ना, जो हेरिडिटी नहीं है, कहने का मतलब ये है कि हमारे पूर्वज होंगे, उनका बेटा का बेटा बनेगा, ऐसा कोई नहीं है, बस जो रिच और वेल्दी लोग हैं उनका एक ग्रुप बनेगा और वही हमारे को रूल करेंगे। और लेकिन एरिस्टोक्रेसी में क्या होता है कि रिच और वेल्दी पर्सन तो होते ही होते हैं क्योंकि वो हेरिडिटी चला आ रहा है, मतलब एक राजा का परिवार है, राजा रानी का परिवार है, तो उसको बेटा भी रा, राजा रानी बनेगा उस जगह का, ठीक है। तो ये चीज़ ब्रिटेन में होती है, जैसे House of Lords in Britain, House of Lords में क्या होता है कि एक ही घर के लोग ही उसमें हाउस ऑफ लॉर्ड्स में आते जाते हैं, ठीक है। तो ये एक टाइप का मतलब है हेरिडेटरी मतलब एक चीज़ है, ठीक है। तो प्लूटोक्रेसी और ऑटोक्रेसी में ये अंतर होता है। बाकी ये रिच एंड वेल्दी के रहता है, ये भी रिच एंड वेल्दी के, के लिए रहता है, ठीक है। इस प्रकार हम देख लेते हैं इसको। तो अब देखिए हमने हमने हल्का हल्का थ्योरी पढ़ लिया, अब हम ना सीधे ट्रिक से इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो देखिए देखिए यहाँ पे ना, ये देखिए जैसे यहाँ पे नो रूल आया और लॉ नहीं आ रहा है, सॉरी यहाँ पे लॉ लेस होगा ना, लॉ लेस याद कर लीजिएगा। तो no rule and law less मतलब no rule and law, no rule and law मतलब वहाँ ना रूल है ना लॉ है। तो बोलते हैं ना एना, एना मतलब थोड़ा मतलब नेगेटिव वे में रहा है, अनार्ची, अनार्ची यहाँ पे कोई नहीं है, अना अनार्ची मतलब, ठीक है। तो ऐसा याद रखिए आप, एनार्ची मतलब ना का भावना आ रहा है ना, यहाँ पे कोई रूल एंड रेगुलेशन नहीं है। एक पर्सन है तो ऑटोक्रेसी, तो जैसे आप समझ लीजिए ऑटो है तो उसको कौन चलाता है, ऑटो को तो केवल एक ही पर्सन चलाता है ना, तो ऑटोक्रेसी का मतलब होता है कि एक पर्सन चलाने वाला होता है, ठीक है। तो देखिए वन पर्सन में किंग या क्वीन हो सकती है तो उसको बोलेंगे मोनार्ची। वन पर्सन या ग्रुप ऑफ करप्ट, मतलब एक वन पर्सन चलाएगा जो करप्ट होगा, या फिर ग्रुप ऑफ पर्सन, बहुत सारे पर्सन्स होंगे वो भी करप्ट होंगे, ठीक है, तो उसको बोलेंगे क्लेप्टोक्रेसी, ठीक है। उसके बाद देखिए नो रूल हो गया, एक पर्सन के बारे में हो गया। उसके बाद यहाँ पे आते हैं टू पर्सन के बारे में, तो टू पर्सन में देखिए डाई, डायआर्ची हो गया, तो डाई से डाई का मतलब दो होता है, ठीक है, तो वहाँ पे हो गया। तो यहाँ पे सब चीज़ें हो गई। अब अपने पास बच्चा है वन वन पर्सन के बारे में बात होगा, तो यहाँ पे यदि मैन, ओनली मैन यदि शासन करें तो उसको बोलते हैं पैट्रियार्की, और यदि वुमेन करें तो उसको बोलते हैं मैट्रियार्की, ठीक है। यहाँ पे हो गया, तो यहाँ पे ये सब चीज़ें खत्म हो गई। अब हम नीचे आते हैं। अभी देखिए यदि एल्डर पर्सन है, ठीक है, तो जेरेंटोक्रेसी। रिच एंड वेल्दी है, नो हेरिडिटरी है, मतलब वंशज वाले नहीं है तो प्लूटोक्रेसी। रिच एंड वेल्दी है लेकिन उनको हेरिडिटरी वंशज से चीज़ें मिली है तो एरिस्टोक्रेसी, ठीक है। रिलीजियस लीडर होगा या क्लर्जी, क्लर्जी मतलब होता है पुजारी, क्लर्जी क्लास के द्वारा कोई रूल किया जा रहा होगा, या तो रिलीजियस लीडर के द्वारा रूल किया जा रहा होगा, या तो प्रीस्ट के द्वारा नेम ऑफ द गॉड मतलब भगवान के नाम पे पुजारी के द्वारा कुछ शासन किया जा रहा होगा, तो उसको बोलते हैं थियोक्रेसी।
उसके बाद टेक्नोलॉजी एक्सपर्ट्स होते हैं, उनके द्वारा यदि रन किया जाएगा तो टेक्नोक्रेसी होता है। जैसे अमेरिका में यूट्यूब, फेसबुक, गूगल, इन सब लोगों के का बहुत गवर्नमेंट पे मतलब इम्पैक्ट रहता है, मतलब इनके द्वारा ही बहुत सारे नियम कानून चेंज हो जाते हैं, ठीक है। तो वही टेक्नोलॉजी एक्सपर्ट के द्वारा ही शासन रन करना ही टेक्नोक्रेसी होता है। मेरिटोक्रेसी होता है मतलब एक ग्रुप ऑफ पीपल होते हैं, उसमें बहुत मेरिटस मतलब एकदम वेल मेरिट पर्सन होते हैं, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए हमारे देश का जो यूपीएससी है, इसमें जो बंदे सेलेक्ट होकर आते हैं वो एकदम मेरिटस बंदे सेलेक्ट होकर जाते हैं, ठीक है। तो उनका वो यदि चलाने लगे, नहीं वो तो चलाएंगे तो वो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हो जाते हैं, मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ, बस मैं बोल रहा हूँ कि जो यूपीएससी में सेलेक्ट होते हैं ना वो मेरिटस पर्सन होते हैं, बस मैं ये बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि जो यूपीएससी सेलेक्ट होकर जाएंगे तो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होंगे, तो वो ब्यूरोक्रेसी में आ जाएंगे, वो मेरिटोक्रेसी में नहीं आएंगे। मेरिटोक्रेसी का मतलब बोलते हैं कि जो एकदम मेरिट में है, कुछ बंदे मेरिट में हैं उस कंट्रीज में, वो मिल के रन करते हैं, तो उसको मेरिट मेरिटोक्रेसी बोलते हैं। उसके बाद यहाँ देखिए मिलिट्री, मिलिट्री का क्या होता है, स्ट्रेटोक्रेसी, स्ट्रेटोक्रेसी होता है मिलिट्री का, ठीक है। तो मतलब यह था कि मिलिट्री एकदम स्ट्रेट काम करता है, मिलिट्री एकदम स्ट्रेट टू स्ट्रेट काम करता है। तो आप ऐसा कर लीजिए कि मिलिट्री का जो होता है वो स्ट्रेट होता है। ग्रुप ऑफ पीपल के बारे में बात करेंगे तो ओलिगोक्रेसी होता है, ठीक है, ओलिगोक्रेसी ओलिगे ओलिगार्ची होता है, ओलिगार्ची होता है, ठीक है, ओलिक्रेसी नहीं होता, आर्ची लगा है इसमें, ठीक है, ओलिगार्ची होता है ग्रुप ऑफ पीपल के बारे में। और यदि यही क्राउड करेंगे तो ओक्लोक्रेसी होता है। तो यहाँ पे जो ओक्लो है ना, ये रूट वर्ड है क्राउड का, ओक्लो, ठीक है। तो ये फियर ऑफ जो वो होता है ना, फियर ऑफ क्राउड, उसमें भी ओक्लो यूज़ होता है। और ये जो जो रूल हो रहा है, रन हो रहा है, उसको भी क्या बोलते हैं, ओक्लोक्रेसी बोलते हैं। उसके बाद बस दो ठो और बचा है कि जो रूल है ना वो गवर्नमेंट, तो जो रूल है वो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स के द्वारा होता है, उसको बोलते हैं ब्यूरोक्रेसी। और जो रूल बाय ऑल इक्वल्स, मतलब सब इक्वल्स के बीच के द्वारा जो रूल किया जाता है ना, उसको बोलते हैं प्लांटोक्रेसी। तो इस प्रकार हम क्रेसी और आर्चरी शब्द के जो आर्ची शब्द के जो मीनिंग होते हैं उसमें हम जान लिए हैं। और आगे हम और, और जो वर्ड लाएंगे उसको आप देखते रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद।